हे दोस्तों welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी 2021 और आज की डेट पे इंडियन SHARE MARKET के अंदर भारी भरकम एक दो परसेंट नहीं दोस्तों, पूरा तीन परसेंट के करीब यहाँ पे गिरावट आया है nifty 50 एंड SENSEX के अंदर। सिर्फ इंडिया में नहीं, इंडिया के बाहर भी ग्लोबली यहाँ पे मार्केट पे भी भारी भरकम गिरावट आया था। तो दोस्तों आज की गिरावट का क्या कारण है, इसके ऊपर दोस्तों यहाँ पे पांच रीज़न मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करूंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास TRADING करने के लिए DEMAT ACCOUNT नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT ACCOUNT open कर सकते हैं, जहां पे आपका Brokerage फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT ACCOUNT बन जाएगा। तो दोस्तों आज की डेट पे ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी को nifty 50 के अंदर 50 स्टॉक है और 50 के 50 स्टॉक ही आज डिक्लाइन में क्लोजिंग दिया, यानी नेगेटिवली। कोई भी स्टॉक आज पॉजिटिवली क्लोजिंग नहीं दिया। और स्पेशली मैं अगर बात करूं आज बैंकिंग सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर के अंदर सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिला। ऑलमोस्ट पाँच से छः परसेंट आईसीआईसीआई बैंक से लेके बजाज फाइनेंस तक, एचडीएफसी बैंक, हर एक स्टॉक में भारी भरकम गिरावट देखने को मिला। तो दोस्तों ये गिरावट से आपको बिल्कुल बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए। और आज की डेट में दोस्तों आपको बड़े-बड़े स्टॉक जो कि फंडामेंटली टेक्निकली बहुत ही स्ट्रांग है, ये सब स्टॉक आपको आज के डेट पे डिस्काउंट में मिल रहा था। तो जो लोग आज शेयर खूब खरीदा उनके लिए तो दोस्तों कॉन्ग्रेट्स, क्योंकि दोस्तों यही मौका है शेयर खरीदने का। हमेशा जब मार्केट डरा हुआ है, ये मैं नहीं, ये बड़े लोग जो वर्ल्ड के सक्सेसफुल इन्वेस्टर है मिस्टर वॉरेन बफेट जी कहा था कि जब मार्केट डरा हुआ हो तब आप लालची हो जाओ, ठीक है, तब आपको खरीदना चाहिए। तो आज वही मौका था क्योंकि मार्च मार्केट आज बहुत ही ज़्यादा गिरा हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ, अ, पांच पॉइंट्स एक्सप्लेन करूंगा आपके सामने और साथ में, अ, पूरा ग्लोबल मार्केट के ऊपर भी थोड़ा नज़र डालूंगा, यूरोपियन STOCK MARKET पे क्या चल रहा है क्योंकि अभी ओपन है, और लास्ट में जाके आपको थोड़ा सा सपोर्ट लेवल क्या है nifty 50 का अगला, उसके ऊपर भी बातचीत करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम न्यूज़ के ऊपर आ चुका हूँ मनी कंट्रोल के वेबसाइट पे। तो दोस्तों ये न्यूज़ है ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी 2021, आज की डेट पे सुबह साढ़े दस बजे का ये न्यूज़ है। यहाँ पे क्लियर कट एक्सप्लेन किया है कि आज मार्केट गिरावट का क्या रीज़न है। चलिए एक एक करके सारे पॉइंट्स जान लेते हैं। सबसे पहला जो रीज़न है दोस्तों, risking bond yield. Bond yield मतलब यहाँ पे यूएस बॉन्ड की बात किया जा रहा है, क्योंकि ये जो यूएस बॉन्ड है वो धीरे-धीरे वो बढ़ा दिया गया बॉन्ड यील्ड, ठीक है। इसके कारण मार्केट में बहुत ही ज़्यादा रिस्क फैक्टर काम कर रहा है। बट अभी दूसरा जो बहुत बड़ा वजह है दोस्तों, सिर्फ इंडिया में नहीं, वीक ग्लोबल क्यूज इंडिया के बाहर, यानी जो ग्लोबल मार्केट है, स्पेशली जापान का एक पॉपुलर इंडेक्स निक्कई के अंदर आज आप देख सकते हो 1.8 परसेंट डाउन था। हांगकांग के पॉपुलर इंडेक्स के अंदर यहाँ पे ऑलमोस्ट डेढ़ परसेंट के ऊपर डाउन था। तो सिर्फ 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 इंडिया में नहीं, पूरे ग्लोबल मार्केट के अंदर आज बढ़िया गिरावट देखने को मिला। और उसका जो और एक रीज़न है इंडिया में गिरावट होने की, वो है आज इंडिया का जो क्वार्टर थ्री यानी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन महीने का जो थर्ड क्वार्टर है, थर्ड क्वार्टर का जीडीपी डेटा रिलीज होने वाला है। हम सभी को पता है जो क्वार्टर टू का जीडीपी आया था साढ़े सात परसेंट डिक्लाइन में आया था, बट हाँ बहुत ही ज़्यादा रिकवर हुआ था क्वार्टर वन से। क्वार्टर वन में तो लगभग साढ़े बाईस परसेंट डिक्लाइन आया था, क्वार्टर टू में साढ़े सात परसेंट डिक्लाइन आया था। तो आज इंडिया का जीडीपी डेटा रिलीज होने वाला है, इसके ऊपर भी दोस्तों वीडियो आ जाएगा, जब भी मुझे पता चलेगा आ, मैं वीडियो के थ्रू आपके साथ शेयर कर दूंगा जीडीपी का। और तो इसके लिए आप दोस्तों प्लीज़ चैनल के साथ जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। बट जो चौथा बहुत बड़ा रीज़न है दोस्तों, इसके कारण आज मार्केट में भारी भरकम गिरावट देखने को मिला। मैं, मैं मुझे लगता है ये पर्सनली, ये जो लास्ट दो रीज़न मैं आपको दिखाने जाऊंगा, तो ये है जियोग्राफिकल टेंशन। यहाँ पे आप देख सकते हो क्लियर कट लिखा हुआ है कि rising geographical tension also hit market sentiment globally as reported by Reuters. US president Joe Biden, जो कि यूएस का नया प्रेसिडेंट है, on Thursday detected US military air strike in eastern Syria against facilities belong to what the Pentagon said. यानी जो बिडेन के निर्देश से थर्सडे यानी बृहस्पतिवार कल के दिन यस्टरडे यूएस मिलिट्री ने यहाँ पे एयर स्ट्राइक किया है सीरिया के अंदर, और इसके कारण दोस्तों ईरान और यूएस के बीच में फिर से जंग झेल गया। और इसके कारण दोस्तों ग्लोबली जो STOCK MARKET है यानी पूरे दुनिया का STOCK MARKET आज थोड़ा सा गिरावट में चल रहा है। और उसको लेके बड़े बड़े इंडिया का कुछ बड़े बड़े मतलब जो कि फाइनेंशियल कंपनीज है उन्होंने यहाँ पे आर्टिकल्स लिखा हुआ है। तो ये है जो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा रीज़न है कि यूएस के साथ ये ईरान का जो जियोग्राफिकली टेंशन चल रहा है। और जो पांचवें रीज़न है मेरे ख्याल से ये जो लास्ट दो पॉइंट है ये सबसे ज़्यादा मतलब जिम्मेदार है आज गिरावट के पीछे कि इंडिया के अंदर दोस्तों कोविड नाइन्टीन का जो पैंडेमिक है वो धीरे धीरे और स्पाइक करने लगा, यानी जो कि फरवरी के स्टार्टिंग में एकदम बहुत ही कम हो गया था, कहाँ से कहाँ चला आया था, बट अभी धीरे धीरे वो जो मीटर है वो स्पाइक धीरे धीरे करने लगा, यानी ग्राफ धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ने लगा। तो इसके कारण दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टेंशन बना हुआ है कि आप, क्योंकि बहुत सारा स्टेट में अभी छोटा छोटा करके लॉकडाउन भी स्टार्ट हो गया, तो क्या फिर से इंडिया में लॉकडाउन होना जाएगा? ये सब लेके दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट सेंटीमेंट के ऊपर थोड़ा काम कर रहा है, थोड़ा डरा हुआ है। ये पांच रीज़न दोस्तों आज मार्केट गिरावट के पीछे। तो दोस्तों अब हम थोड़ा सा यूरोपियन स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर नज़र डालेंगे, क्योंकि ग्लोबली क्या चल रहा है वो भी हमें देखना जरूरी है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सारे पॉपुलर स्टॉक एक्सचेंज, सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए जर्मन का सबसे पॉपुलर स्टॉक एक्सचेंज डैक्स के अंदर अभी गिरावट चल रहा है। उसके बाद हर एक स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आप देखोगे, यहाँ पे आप देखिए यूरोप का सबसे बड़ा सबसे पॉपुलर स्टॉक एक्सचेंज यूरो स्टॉक्स 50, इसके अंदर भी गिरावट रहा, ऑलमोस्ट zero point five nine percent का आप देख सकते हो मार्केट अभी ऑन है तो ये थोड़ा सा घट रहा है, बढ़ रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा यूरो स्टॉक्स 50 के अंदर, जो कि यूरोपियन स्टॉक एक्सचेंज के अंदर यूरोप का जो बड़े बड़े 50 कंपनी का स्टॉक्स यूरो स्टॉक्स 50 के अंदर होता है, जैसे कि nifty 50 के अंदर इंडिया में टॉप 50 शेयर्स होता रहता है, वैसे ही यूरो स्टॉक्स 50 के अंदर यूरोप का सारे बड़े बड़े स्टॉक्स रहता है। इसके अंदर अगर आप एक झलक नोटिस करोगे तो 80 परसेंट स्टॉक आज डिक्लाइन में चल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 80 परसेंट स्टॉक देखिए डिक्लाइन में चल रहा है, कोई एक परसेंट, कोई डेढ़ परसेंट, कोई दो परसेंट गिरावट रहा। तो ग्लोबल मार्केट भी आज इंडियन STOCK MARKET की तरह थोड़ा सा वीक चल रहा है, गिरावट में चल रहा है। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे nifty 50 का अगला सपोर्ट लेवल क्या है, इसका रेजिस्टेंस क्या हो सकता है, इसका टारगेट क्या हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे तीन महीने का चार्ट पैटर्न ओपन किया। तो आज की डेट पे जो आर एस I index चल रहा है 44.63, जो कि कुछ दिन पहले कल ही इसका आर एस I index 50 के ऊपर चला गया था और आज फिर से धीरे धीरे वीक जोन की तरफ बढ़ रहा है। आज देख सकते हो दोस्तों ये बड़ा सा कैंडल जो कि 14,523 यानी बहुत ही मुश्किल से 14,500 के ऊपर आज क्लोजिंग दे पाया है, यानी उसका जो सपोर्ट जोन है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। इसके पहले आपको पता होगा कि जब nifty 50 में गिरावट आया था तब मैं आपको वीडियो के थ्रू कहा था कि nifty 50 को जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है वो है 14,700 से 14,500 के बीच, और आज आपने देख लिया यही जोन के बीच nifty को आज स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल गया। तो nifty 50 के लिए सबसे पहला सपोर्ट तो यही होगा 14,500 का लेवल। अगर फर्दर मेरे ख्याल से ये जो सपोर्ट लेवल है ये ब्रेक करना बहुत ही मुश्किल होगा nifty के लिए, ठीक है। बट ये सपोर्ट लेवल अगर ब्रेक हो गया तो ये चौदह चौदह हज़ार की तरफ बढ़ जाएगा। चौदह हज़ार नेक्स्ट इसका सपोर्ट लेवल है। अगर चौदह हज़ार का सपोर्ट लेवल भी ब्रेक हो गया फिर यहाँ पे तेरह हज़ार पाँच सौ, जो कि लास्ट टाइम जनवरी की एंड में, यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हो जब जनवरी के एंड में गिरावट आया था तब ये जो चौदह तेरह हज़ार पाँच सौ था इसी लेवल के ऊपर nifty को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला था। तब से यहाँ से बाउंस बैक किया पूरा फरवरी में और आज फिर से गिरावट। आप अगर एक चीज़ नोटिस करोगे nifty के अंदर, लास्ट ये मैंने आपके सामने छः महीने का चार्ट ओपन किया, nifty 50 का मूवमेंट देखिए दोस्तों, स्पेशली बिगिनर्स को यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए इंडेक्स कैसे चलता है, हमें हमेशा आपको इंडेक्स का नेचर को समझना चाहिए। देखिए जंप आया, फिर थोड़ा गिरावट, फिर जंप, थोड़ा सा करेक्शन, फिर जंप, थोड़ा सा करेक्शन, फिर जंप, थोड़ा करेक्शन, फिर जंप, थोड़ा करेक्शन, और अभी जंप के लिए फिर से nifty 50 तैयार हो रहा है। और इस बार जब जंप आएगा सोलह हज़ार का लेवल ब्रेक करके ऊपर चला जाएगा। तो एक चीज़ हमें समझ आ गया कि nifty का भी अगला सपोर्ट है चौदह हज़ार का लेवल। अगर चौदह हज़ार पाँच सौ का लेवल ब्रेक हो गया तब nifty का अगला सपोर्ट है चौदह हज़ार का लेवल, और nifty का अगला टारगेट होगा सोलह हज़ार का लेवल। क्योंकि इस बार अगर nifty में यहाँ पे सपोर्ट मिलकर रैली स्टार्ट हो गया तो अगले बार दोस्तों सोलह हज़ार के ऊपर जाके क्लोजिंग देगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक साल का चार्ट पैटर्न है, जब से nifty 50 के अंदर गिरावट आया था। लास्ट ईयर की मैं बात कर रहा हूँ, मार्च के महीने पे यहाँ पे आप देख सकते हो साढ़े सात हज़ार की जोन पे आ गया था। वहाँ से आज एक साल के बीच में दोस्तों nifty 50 देख सकते हो पूरा डबल डबल जंप लगाया, कहाँ साढ़े सात हज़ार से अभी पंद्रह हज़ार के ऊपर चला गया था। तो यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन बनता ही है। और ये मैं आपके सामने बुलिंजर बैंड ओपन किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो बुलिंजर बैंड का जो लोअर बैंड का नंबर निकल के आ रहा है चौदह हज़ार चार सौ उन्नीस, यानी जिस लेवल के ऊपर nifty को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा है। और मेरे ख्याल से ये जो सपोर्ट लेवल है ये ब्रेक कर पाना nifty के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। और आज की डेट में जीडीपी डेटा भी रिलीज होने जा रहा है। जीडीपी अगर लास्ट क्वार्टर से थोड़ा सा और रिकवर कर गया या पॉजिटिव आ गया तो nifty 50 और भागेगा दोस्तों नेक्स्ट वीक पे, यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे। तो दोस्तों ये गिरावट से आपको बिल्कुल भी डरना नहीं चाहिए, ये गिरावट है खरीदारी करने का मौका। बढ़िया बढ़िया stock, fundamentally strong stock, stock आपको बहुत ही चीप वैल्यू में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज जो लोग खरीद लिया उनके लिए तो बहुत ही बढ़िया, जो लोग नहीं खरीद पाया सामने भी आपको मौका मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड वीडियो को एक लाइक करके एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।